नमस्कार, आपका स्वागत है stockology में। आज हम बात करने वाले हैं सालासर टेक्नो के बारे में। आपको बताना चाहेंगे कि कंपनी ने अपने शेयर होल्डर्स को वन इस टू वन का बोनस दिया है, तो जिनके पास अभी एक शेयर है उनको एक शेयर और मिलेगा और इसके साथ ही साथ एक रुपये प्रति शेयर का डिविडेंड भी मिलेगा। तो जिन्होंने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर लें। पेज अगर फेसबुक पेज पर देख रहे हैं तो फॉलो करें, वीडियो को लाइक करें और शेयर करें। तो अब हम रिजल्ट्स को देख लेते हैं। ये जो आपके सामने आंकड़े दिए गए हैं ये लाख में है और ये रिजल्ट जो है वो कंसोलिडेटेड है। अगर टोटल इनकम की बात करते हैं तो मार्च क्वार्टर बीस में इनकम थी दस हज़ार नौ सौ छप्पन लाख की, जो कि दिसंबर बीस में हो गई सत्रह हज़ार सात सौ तिहत्तर लाख की और मार्च इक्कीस क्वार्टर में हो गई इक्कीस हज़ार छः सौ इक्यावन लाख की। तो यहाँ पर हमें मार्च बीस से मार्च इक्कीस में यानी कि ईयर ऑन ईयर में इनकम डबल होते हुए नजर आ रही। वहीं हम क्वार्टर ऑन क्वार्टर की बात करते हैं तो यहाँ क्वार्टर ऑन क्वार्टर में भी इनकम में हमें काफ़ी अच्छी वृद्धि दिखाई दे रही है। अब हम एक्सपेंसेस को देख लेते हैं तो मार्च बीस क्वार्टर में जो एक्सपेंसेस थे वो दस हज़ार चार सौ इक्यानवे लाख के थे, जो कि दिसंबर में हुए सोलह हज़ार दो सौ सैंतीस लाख के और मार्च इक्कीस क्वार्टर में हुए उन्नीस हज़ार नौ सौ ग्यारह लाख के। तो इस प्रकार अगर देखते हैं हम तो मार्च बीस से मार्च इक्कीस में यानी कि ईयर ऑन ईयर में हमें एक्सपेंसेस भी डबल होते हुए या उसके आसपास नज़र आते हैं। अब हम बात करते हैं अगर क्वार्टर ऑन क्वार्टर एक्सपेंसेस की, तो दिसंबर बीस से मार्च इक्कीस में यहाँ पर भी हमें एक्सपेंसेस जो है क्वार्टर ऑन क्वार्टर में बढ़े हुए नज़र आ रहे हैं। अब हम, हम कंपनी के प्रॉफिट एंड लॉस स्टेटमेंट को देख लेते हैं। तो बात करते हैं प्रॉफिट बिफोर टैक्स की। मार्च बीस क्वार्टर में चार सौ पैंसठ लाख के प्रॉफिट्स थे, जो कि दिसंबर बीस क्वार्टर में हो गए पंद्रह सौ पैंतीस लाख के और मार्च इक्कीस क्वार्टर में हो गए सत्रह सौ चालीस लाख के। तो यहाँ पर हमें प्रॉफिट बिफोर टैक्स जो है वो ईयर ऑन ईयर में तिगुना होता हुआ नज़र आ रहा है। और अगर हम बात करते हैं अगर क्वार्टर ऑन क्वार्टर की, तो यहाँ पर भी हमें प्रॉफिट बिफोर टैक्स बढ़ता हुआ नज़र आ रहा है। अब हम net profit for the period की बात कर लेते हैं पॉइंट नंबर नाइन की। तो मार्च बीस क्वार्टर में तीन सौ चौहत्तर लाख के प्रॉफिट थे, जो कि दिसंबर बीस क्वार्टर में हो गए एक हज़ार एक सौ छियासठ लाख और मार्च इक्कीस क्वार्टर में ये नौ सौ पचासी लाख हो गए। तो यहाँ पर हमें नेट प्रॉफिट की बात करते हैं तो मार्च बीस से मार्च इक्कीस में यानी कि ईयर ऑन ईयर में हमें तिगुने के आसपास होता हुआ प्रॉफिट नजर आ रहा है। वहीं हम बात करते हैं अगर क्वार्टर ऑन क्वार्टर की, तो यानी दिसंबर बीस से मार्च इक्कीस में, तो यहाँ पर हमें नेट प्रॉफिट घटता हुआ नजर आ रहा है। तो ओवरऑल अगर हम बात करते हैं ईयर ऑन ईयर परफॉर्मेंस की, तो कंपनी ने काफ़ी बेहतर परफॉर्म करके दिखाया है। कंपनी के नेट प्रॉफिट काफ़ी बड़े हैं, इनको नेट प्रॉफिट भी बोल सकते हैं या प्रॉफिट आफ्टर टैक्स भी बोल सकते हैं, तो काफ़ी अच्छे नज़र आ रहे हैं, लगभग तिगुने के आसपास नज़र आ रहे हैं। अब बात कर लेते हैं कंपनी के एसेंशियल्स की। तो कंपनी का जो मार्केट कैप है वो एक हज़ार सोलह दशमलव तीन तीन करोड़ का है। नंबर ऑफ शेयर्स जो ट्रेड कर रहे हैं वो वन पॉइंट फोर थ्री करोड़ है। शेयर का पीबी रेशियो फोर पॉइंट वन टू का है। डिविडेंड यील्ड ज़ीरो पॉइंट वन फोर प्रतिशत का है। कैश रिजर्व की बात करें तो नौ दशमलव जीरो छः करोड़ की कैश रिजर्व है। प्रमोटर्स की होल्डिंग चौहत्तर दशमलव नौ चार प्रतिशत की है। सेल्स ग्रोथ माइनस उन्नीस दशमलव छः नौ प्रतिशत का है और आर ओ सी तेरह दशमलव पाँच तीन प्रतिशत का है। एंटरप्राइज वैल्यू की बात करते हैं तो एक हज़ार एक सौ बहत्तर करोड़ की एंटरप्राइज वैल्यू है। शेयर का पी रेशियो बयालीस दशमलव नौ छः का है। फेस वैल्यू की बात करते हैं तो दस है। बुक वैल्यू की बात करते हैं तो एक सौ बहत्तर रुपये चौवन पैसे है। कंपनी के अगर हम कर्जे को देखें तो एक सौ चौंसठ करोड़ के कर्जे हैं, जो कि कैश रिजर्व से तो ज़्यादा हैं, लेकिन मार्केट कैप के लिहाज से ज़्यादा नज़र नहीं आ रहे हैं। अब हम ईपीएस को देखते हैं तो सोलह दशमलव पाँच छः रुपये है, आर ओ ग्यारह दशमलव एक छः प्रतिशत का है और प्रॉफिट ग्रोथ चार दशमलव दो जीरो प्रतिशत का है।
शेयर के लास्ट ट्रेडिंग प्राइस की बात करें तो आज के दिन का लास्ट ट्रेडिंग प्राइस रहा सात सौ सात रुपये। आज के दिन में परफॉर्मेंस जो शेयर का रहा वो टू पॉइंट एट सेवन प्रतिशत का रहा। फिफ्टी टू वीक अगर हाई की बात करते हैं तो सात सौ बाईस रुपये जो है, जो कि एक जून दो हज़ार इक्कीस को बना था। और अगर हम बावन हफ्तों के लो की बात करते हैं तो यहाँ पर ये बना था अंठानवे रुपये पाँच पैसे, जो कि तीन जून दो हज़ार बीस को बना था। तो इस प्रकार हमने कंपनी के एसेंशियल्स को देख लिया है, कंपनी के शेयर प्राइस को देख लिया है। आज के दिन की डिलीवरी प्रतिशत की बात करें तो बत्तीस दशमलव जीरो आठ प्रतिशत की डिलीवरी उठाई गई है। इसका मतलब ये है कि जितने शेयर की जो क्वांटिटी थी, जो ट्रेड हुई आज, उसमें से बत्तीस दशमलव जीरो आठ प्रतिशत की डिलीवरी उठाई गई, तो डिलीवरी प्रतिशत काफ़ी अच्छा है। अब हम कंपनी के पिछले चार वर्षों के परफॉर्मेंस को भी देख लेते हैं। तो फाइनेंशियल ट्रेंड्स की बात करें तो 2017 में कंपनी का रेवेन्यू था तीन सौ पचासी करोड़, जो कि 2018 में हो गया चार सौ छियानवे करोड़, 2019 में हो गया छः सौ पचपन करोड़ और 2020 में हो गया पाँच सौ सत्ताईस करोड़। तो यहाँ पर सत्रह, अठारह, उन्नीस में तो हमें रेवेन्यू बढ़ता हुआ नजर आ रहा है, लेकिन बीस में इसमें कमी आई है। वहीं हम बात करते हैं प्रॉफिट की, तो 2017 में 18 करोड़ के प्रॉफिट थे, जो कि 2018 में उनतीस करोड़ के हो गए, 2019 में 33 करोड़ के हो गए और 2020 में 22 करोड़ के हो गए। तो यहाँ पर हम देखते हैं तो हमें प्रॉफिट भी रेवेन्यू की तरह ही परफॉर्म करते हुए नजर आ रहा है। सत्रह, अठारह, उन्नीस में इसमें वृद्धि हुई है, जबकि बीस में इसमें कमी आई है। शेयर होल्डिंग पैटर्न को देख लेते हैं तो प्रमोटर्स की होल्डिंग जून बीस में थी चौहत्तर दशमलव नौ चार प्रतिशत, जो कि मार्च इक्कीस में ही बनी हुई है। एफ I S की होल्डिंग जीरो पॉइंट वन वन थी, जो कि अब जीरो हो गई है। तो यहाँ पर एफ I S की होल्डिंग्स खत्म हो चुकी है। डी I S की बात करें तो डी I S की होल्डिंग्स भी जीरो है और पब्लिक होल्डिंग की बात करते हैं तो twenty four point nine four प्रतिशत के स्थान पर twenty five point zero six प्रतिशत हुई है। तो यहाँ पर पब्लिक की होल्डिंग्स बढ़ी है। तो ये कंपनी के रिजल्ट्स थे। ईयर ऑन ईयर रिजल्ट जो है काफ़ी शानदार हैं, नेट प्रॉफिट काफ़ी अच्छा हुआ है। कंपनी के पास परफॉर्मेंस को देखा तो उसमें भी काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस नज़र आ रहा है, सिर्फ 2020 को छोड़कर। तो अब जिन्होंने भी चैनल सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद।